तो बच्चों, आज हम बनाने वाले हैं फिंगर पपेट्स। तो सबसे पहले मैंने एक वाइट शीट ली है और उस पर मैं एक कैट बना रही हूँ। आप चाहें तो पहले पेंसिल से भी बना सकते हैं, मैं यहाँ पे सीधा स्केच पेन से बना रही हूँ। अब इसका चेहरा बन गया, कान भी बन गए। अब हम बनाएँगे इसकी आँखें। अब नाक भी बन गई और अब इसका मुँह। और ये हो गई हमारी कैट तैयार। ऐसे ही हमें एक और कैट बनानी है। तो यहाँ मैंने दोनों कैट्स बना ली हैं और अब दोनों कैट्स बनाने के बाद हम इसे साइड में रख देंगे और एक दूसरे पेपर पे हम बनाने वाले हैं मंकी, यानी बंदर। बंदर का सर बन गया, अब इसके कान बनाएँगे। ये दूसरी तरफ़ से भी इसका कान बना दिया। और अब हम बनाएँगे इसकी आँखें। अब इसकी नाक और इसका मुँह। अब हमारा बंदर तैयार है। अब हम इसको कलर करेंगे। तो मैंने सफ़ेद बिल्ली बनाई है और एक काली बिल्ली। दोनों बिल्लियाँ तैयार हो गई। अब ये रहा हमारा बंदर, इसमें भी मैंने रंग भर दिया है। अब बच्चों, हमें इन तीनों एनिमल्स को काटना है। इसके लिए आप किसी बड़े की मदद लें। मैंने यहाँ तीनों कट कर लिए हैं और ये ऐसे दिख रहे हैं। तो हमारे को अब नेक्स्ट स्टेप के लिए एक स्ट्रिप चाहिए पेपर की। जैसे मैंने ये स्ट्रिप ली है ना पेपर की, जो आपकी उंगली के आसपास आप रोल कर सकें, उस हिसाब से इसकी चौड़ाई रखेंगे। और ऐसी हमें तीन स्ट्रिप्स चाहिए। तो मैंने यहाँ तीन स्ट्रिप्स तैयार कर ली हैं अपनी उंगली के हिसाब से। एक बार हम इसको रोल करके भी देख लेते हैं। तो आपको इसको इस तरह से रोल करना है कि एक कोने से दूसरा कोना आप मिला सकें। ये देखिए बिल्कुल सही साइज़ है। तो अब हम इसे ऐसे ही चिपका लेंगे। तो इसके लिए हमें गोंद चाहिए।
तो मैंने यहाँ गोंद ले ली है फेविकॉल और मैं इसको लगा रही हूँ साइड वाले एज पे मैंने यहाँ पे लगा ली है। अब मैं इसको रोल करूँगी और इसको चिपका दूँ। चिपकाने के बाद मैं एक बार फिर से साइज़ चेक कर लेती हूँ। बिल्कुल सही साइज़ है हमारी फिंगर के लिए। और अब मैंने इस पर बंदर को चिपका रही हूँ। तो बंदर पे भी फेविकॉल लगाएँगे हम। या आप स्ट्रिप पे लगा सकते हैं। मैंने यहाँ स्ट्रिप पे फेविकॉल लगाई और अब मैं उसके ऊपर बंदर चिपका दूँगी। अब आप इस स्ट्रिप को भी कलर कर सकते हैं, जिससे आपका बंदर पूरा रेडी हो जाएगा। तो कलर करने के बाद मेरा बंदर कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब इसी तरह से हमें अपनी जो कैट्स हैं दोनों, उनके लिए भी स्ट्रिप बनानी है, कलर करनी है और चिपका देनी है। जैसे ही काली बिल्ली का पपेट बन चुका है और इसी तरह से मैंने दूसरी बिल्ली जो सफ़ेद बिल्ली है उसका भी फिंगर पपेट बना के तैयार कर लिया है। और यहाँ हमारे तीनों पपेट्स तैयार हो चुके हैं। कोई भी कटिंग का काम हो बच्चों, आप अपने बड़ों से ही करवाएँ और पपेट्स ज़रूर बनाएँ।